Center of Symmetry या Inversion सेंटर क्या होता है, कैसे आप इसको डिफरेंट Molecular Geometries में मालूम करते हो और कब इसके ऑपरेशंस का रिपीटेशन शुरू हो जाता है। नमस्ते, मेरा नाम Mandeep Dalal है और इस लेक्चर में हम इन्हीं प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। ओके, तो भाई अब हमें क्या पढ़ना बताओ, Center of Symmetry और Inversion सेंटर। तो भाई इस टॉपिक को हमने टोटल तीन सेक्शन से डिवाइड किया है। पहला क्या होगा आपका, definition of Center of Symmetry, फिर क्या होगा Center of Symmetry in various Molecular Geometries, फिर क्या होगा repetition of sequence for Center of Symmetry. तो पहले बताओ हम क्या पढ़ते हैं, definition of Center of Symmetry. इसकी डेफिनेशन क्या होती है, देखो मैं आपको बताऊं भाई, Center of Symmetry मालूम करने का जो फंडामेंटल रूट होता है वो तो क्या होता है कि आप मॉलिक्यूल को पहले घुमाओ 180 पे। क्या किसी मॉलिक्यूल को आप किसी लाइन के अबाउट पहले, पहले आपको उसको भाई कैसे घुमाओ 180 पे, फिर जिस लाइन के अबाउट आपने 180 पे घुमाया ना उसके परपेंडिकुलर रिफ्लेक्ट कर दो। भाई आप कैसे मालूम कर सकते हो कि मॉलिक्यूल में Center of Symmetry है कि नहीं है, समझे बात? मतलब भाई आप इसकी भाई सिंपल डेफिनेशन तो क्या होगी, ठीक है, इसको मालूम कैसे करते हो आपको, आपको, आपको आगे बताएंगे, लेकिन डेफिनेशन आप इसकी, आप इसकी क्या बोल सकते हो, if a molecule generates indistinguishable image when it is rotated through 180 degree followed by a perpendicular reflection. अगर कोई मॉलिक्यूल क्या प्रोड्यूस करता है इनडिस्टिंग्विशेबल इमेज, कब? जब इसको 180 पे घुमा के परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट किया जाए। एक तो ये है भाई। दूसरा आप क्या बोल सकते हो, Center of Symmetry may simply be defined as the point inside the molecular geometry about which inversion generates indistinguishable image. यानी मॉलिक्यूल को अगर आप किसी Molecular Geometry के अंदर कोई पॉइंट, जिस पॉइंट के अबाउट मॉलिक्यूल को इन्वर्ट करने पर क्या मिल जाए आपको, सेम फोटो, सेम क्या बोलेंगे, Center of Symmetry. समझ गए बात? तो भाई अब आपको इसको मालूम कैसे करते हैं भाई, इसको मालूम कैसे करते हैं, देखो आप मॉलिक्यूल को 180 पे घुमाओ पहले तो किसी लाइन के अबाउट, उसको 180 पे घुमा के फिर उस लाइन के परपेंडिकुलर आप क्या कर दो, रिफ्लेक्ट। अगर सेम फोटो आ जाए ना भाई, Center of Symmetry पता करने के दो रूट होते हैं, बताओ कौन से। पहला तो क्या होता है कि मॉलिक्यूल घुमाओ 180 पे, ओके, फिर जिस लाइन के अबाउट आपने 180 पे घुमाया ना, उस लाइन के परपेंडिकुलर आप क्या करो मॉलिक्यूल को रिफ्लेक्ट। अगर सेम फोटो आए तो हम क्या बोलेंगे, क्या इसके अंदर Center of Symmetry है, नहीं तो हम क्या बोलेंगे Center of Symmetry नहीं है। एक तो तरीका होता है भाई। दूसरा क्या होता है, आप सेंटर से दो अपोजिट डायरेक्शंस में चलो भाई, आप सेंटर से दो अपोजिट डायरेक्शंस में चलो एक सी दूरी पे, अगर आपको हमेशा सेम चीज मिले तो हम क्या बोलेंगे, Center of Symmetry है। तो इन दोनों रूट से हम कंफर्म करते हैं कि एस एफ सिक्स में क्या, एस एफ सिक्स में Center of Symmetry है कि नहीं है। या चलो भाई M A four B two trans, क्या भाई मैं ये कहूँ M A four B two M, अरे बोलो भाई ए ए ए ए, और ये बताओ क्या हमारे पास, बोलो भाई बी और बी। भाई मुझे ये पता करना है कि इसमें Center of Symmetry है कि नहीं है, ठीक है बात। तो ये पता करने के दो, तो ये पता करने के दो रूट है। एक तो क्या होगा, आप सेंट्रल पॉइंट से दो अपोजिट डायरेक्शंस में चलो, ठीक है। अगर आपको हमेशा क्या मिले सेम चीज, तो क्या है, आप सेंट्रल पॉइंट से दो अपोजिट डायरेक्शंस में ट्रेवल करो, अगर आपको हमेशा क्या मिलती है सेम चीज, तो हम क्या बोलेंगे, एक दूरी पे, तो हम क्या बोलेंगे इसमें Center of Symmetry है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर आप चलो भाई सेंटर में यहां चलो तो क्या आएगा ए ए, बोलो भाई यहां पर क्या है, दोनों साइड ए, दोनों साइड ए, दोनों साइड बी, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, बात आपको पहले पड़ी। तो यहां पर क्या Center of Symmetry है कि नहीं भाई? पहले रूट से आपको भाई मालूम पड़ गया ना। अब आप सेकंड रूट से मालूम करो कि यहां पर Center of Symmetry है कि नहीं। कैसे, पहले आप घुमाओ इसको, इसको भाई 180 पे, कैसे, और वो लाइन मैंने कौन सी माननी है यहां पर, ये वाली। तो अगर मैंने इस, इस क्या बोल दिया, इसको बोल दिया बी डैश, में क्या बोल दिया बी डबल डैश, इसे मैं क्या बोल दूं A one A two A three A four. अरे भाई ये लेवल है, यहाँ पर वन टू थ्री फोर क्या है, जो चार ए हैं उन्हें क्या, उन्हें मैंने क्या लेवल कर दिया वन टू थ्री फोर, और बी दोनों बी मैंने क्या लेवल कर दिए, बी डैश और बी डबल डैश। तो इस लाइन के अबाउट घुमाने पर तो क्या होगा ए वन ए थ्री, तो ए, तो ये ए वन और ए थ्री आपस में क्या है वन एटी पे। अरे दोनों ए वन ए थ्री आपस में क्या, आपस में बताओ वन एटी पे होंगे ना, क्या नहीं होंगे? तो यहां कौन मान लिया ए वन, और यहां कौन है ए थ्री, यहां कौन है ए टू, यहां कौन है ए फोर। तो एक सौ अस्सी पे घुमाने पे क्या आएगा हमारे पास, तो एक सौ अस्सी पे घुमाओ पहले तो इस लाइन के अबाउट क्या हो जाएगा, ये आपस में अपोजिट है भाई, ये अपोजिट है, क्या ए वन ए थ्री क्या हो जाएगा आपस में एक्सचेंज, और ए टू ए फोर क्या हो जाएगा आपस में एक्सचेंज। क्या आपको ये चीज नहीं मिलेगी क्या, यहां पर ए वन और यहां पर ए थ्री, यहां पर ए फोर और यहां पर ए टू, ऊपर क्या बताओ बोलो भाई बी डैश और नीचे भाई बी डबल डैश। आपको हो गए, अभी भी सेम फोटो आ गई भाई। लेकिन आपको पता है इन्वर्जन चेक करने के लिए सिर्फ घुमाना काफी नहीं होता एक सौ अस्सी पे, क्या करना पड़ेगा? घुमा कर परपेंडिकुलर। भी आपने इस लाइन के अबाउट घुमाया है, आपने इसको भाई इस लाइन के अबाउट घुमाया है, तो इस लाइन के परपेंडिकुलर इसके अबाउट पहले आप घुमाए एक सौ अस्सी पे घुमा दिया। अब इसके परपेंडिकुलर भाई प्लेन कौन सा, ये वाला है, इसके अबाउट क्या करो इसको रिफ्लेक्ट, तो इसको मैं ऐसे काटूँगा तो चारों ए क्या होंगे, हाफ हाफ कट जाएँगे भाई, लेकिन रहेंगे चारों ए यहीं पर भाई। मान लीजिए चार क्या है ये रसगुल्ले, तो ये रसगुल्ला हाफ कट जाएगा ना भाई, लेकिन इस रसगुल्ले का जो ऊपर वाला हेमिस्फीयर वो तो कहाँ पहुँच जाएगा, नीचे, और नीचे वाला कहाँ जाएगा, ऊपर। लेकिन ओवरऑल तो रसगुल्ला कहाँ रहेगा भाई, ओवरऑल तो ये रसगुल्ला यहीं पर रहेगा भाई, इजंट it? नहीं बात आपको पहले पड़ी। लेकिन ऐसे काटने पर ये बी डैश कहाँ नजर आएगा, इस मिरर में ये बी डैश कहाँ नजर आएगा, नीचे। और भाई क्योंकि मिरर क्या दोनों साइड से क्या रिफ्लेक्टिंग, बी डबल डैश कहाँ नजर आएगा, ऊपर। तो ऐसे भाई रिफ्लेक्ट करने पर क्या, ऐसे परपेंडिकुलर प्लेन से रिफ्लेक्ट करने पर ऊपर कौन पहुँच जाएगा, तो ये तो यहीं रहेंगे, कौन बताओ, A four A two A three A one, लेकिन भाई ऊपर कौन पहुँच जाएगा, बी डबल डैश, और यहाँ कौन आ जाएगा, बी डैश। तो बोलो भाई, तो चार ए प्लेन में ए, दो बी ऊपर नीचे, चार ए प्लेन में दो बी ऊपर नीचे, तुम क्या बोलेंगे कि भाई इस मॉलिक्यूल को एक सौ अस्सी पे घुमाकर परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करने पर क्या रहा है, सेम फोटो। तो क्या है इसके अंदर Inversion सेंटर है। आप इसको भाई ऐसे भी चेक कर सकते थे, सेंटर से दो अपोजिट डायरेक्शंस में चलो, ए ए बी, अरे बोलो भाई क्या है इसमें Center of Symmetry, isn't it? लेकिन भाई प्रॉपर रूट क्या होता है, किसी मॉलिक्यूल में अपने मालूम करना हो Center of Symmetry है कि नहीं, तो कैसे मालूम करते हैं, 180 पे घुमा के किसी खास लाइन के अबाउट। और भाई आप कोई भी आर्बिट्रेरी लाइन चूज नहीं कर, आपको भाई आपने कोई भी आर्बिट्रेरी लाइन आपने चूज नहीं करनी है, बात आपको पहले पड़ गई। अरे एक सौ अस्सी आपने घुमाया, फिर आपने, फिर आपने तो क्या किया, 180 पे रोटेट, वो तो क्या मिल गया हमको, अरे बोलो भाई आपके लिए इजी रहेगा यहाँ पर ये लाइन चूज करना क्या रहेगा आपके लिए भाई, इजी रहेगा, इजंट it. इसके बाद घुमाओ एक सौ अस्सी पे, फिर क्या करो इसको रिफ्लेक्ट, सेम फोटो आई नहीं भाई, तुम क्या बोले इसमें क्या Center of Symmetry प्रेजेंट है। आसान है कि मुश्किल ये? तो भाई Center of Symmetry कैसे मालूम करते हैं, या तो कैसे सेंटर से दो अपोजिट डायरेक्शंस में चलो। अगर आपको हमेशा सेंटर से दो इक्वल दूरी पे चलो, आप दो अपोजिट डायरेक्शंस में, अगर आपको हमेशा क्या मिलता है सेम चीज, तुम क्या बोलेंगे Center of Symmetry है। दूसरा रूट क्या होता है? मॉलिक्यूल को एक सौ अस्सी पे घुमाओ, फिर जिस लाइन के अबाउट आपने घुमाया है उसके परपेंडिकुलर क्या करो उसको रिफ्लेक्ट। अगर सेम फोटो मिले तो क्या है? Center of Symmetry है। समझ गए बात भाई? अरे बोलो। तो यहाँ पर आप देखो भाई, ये देखो, ये हमारे पास क्या है? पी एफ फाइव, ये क्या है? F one, F two, F three, F four. बताओ क्या हो गया? एक सौ अस्सी पे घुमा-, घुमाने पे क्या हो गया? एफ वन एफ थ्री क्या हो गए? Exchange. F four F two क्या हो गया? एक्सचेंज। लेकिन ऊपर क्या रहेगा? फाइव नीचे क्या रहेगा? एस सिक्स। लेकिन मैं परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करने पर एफ फाइव कहाँ जाएगा नीचे, एफ सिक्स कहाँ चला गया ऊपर। तुम क्या बोले इसके अंदर? बताओ इसके अंदर क्या है? Center of Symmetry है। और सिमिलरली भाई यहाँ पर भाई, यहाँ पर भी आप दूसरा रूट आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमने भाई, अरे भाई यहाँ पर आप दोनों रूट इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ आप यहाँ पर भाई सेकेंड रूट आप इस्तेमाल करो। बताओ क्या है? सेंटर से आप यहाँ चलो, बताओ क्या ऊपर क्या है? अरे भाई क्या यहाँ पर Center of Symmetry नहीं होगा क्या? आप इसमें भी आप इसको ऐसे मालूम कर सकते हो। बताओ क्या, बताओ भाई। अगर मान लिया मैंने भाई ये बना दिया, बताओ क्या है? यहाँ कौन है? सी एल। यहाँ कौन है? सी एल। यहाँ कौन है? बी आर। यहाँ कौन है बताओ भाई? बी आर। और बाकी कौन है यहाँ पर? एच। तो देखो भाई, अरे भाई ये क्या है? ऊपर बी आर, यहाँ पर क्या नीचे बी आर। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? इजंट it? बताओ क्या Inversion सेंटर भाई, सेंटर से हम चले साइड, बताओ क्या मिल रहा है हमको? C L, H, B R, H. नहीं आ गया आपको ये? ठीक है।
सर, जब हम एक्सिस पास करते हैं और फिर प्लेन पास करते हैं तो वो तो एक्सिस घुमाने के बाद प्लेन पास करते हैं परपेंडिकुलर, वो तो अल्टरनेट एक्सिस ऑफ Symmetry होती है।
क्या? हम्म, वो बेटा तब होता है जब आपने 180 से अलग एंगल यूज किया है। और आपको पढ़ाएँगे उसे क्या बोलते हैं? अल्टरनेटिंग एक्सिस ऑफ Symmetry और इम्प्रॉपर एक्सिस ऑफ Symmetry, पता होगा ना? लेकिन तब बोलते हैं कि जब एंगल क्या हो, 180 से क्या हो भाई, डिफरेंट। मतलब आप कह सकते हो अगर एस टू, अरे आपको आगे पढ़ाएँगे भाई, क्योंकि इन्वर्जन क्या होता है एक तरह से स्पेशल केस ही होता है किसका, इम्प्रॉपर एक्सिस ऑफ रोटेशन का। समझे बात? यानी अगर मैं अगर 180 पे घुमाने, घुमाकर सेम फोटो आए, 180 पे घुमाकर परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करने पर आए सेम फोटो, तो हम क्या बोलेंगे? इन्वर्जन। 120 घुमाने पर, 120 घुमाकर रिफ्लेक्ट करने पर सेम फोटो हम क्या बोलेंगे? अल्टरनेटिंग एक्सिस ऑफ Symmetry. बात आपको पहले पड़ गई? यानी एक सौ से अगर एंगल क्या है 180 से अलग, अगर आप 180 के अलावा किसी और एंगल पे घुमाकर परपेंडिकुलरली मॉलिक्यूल को क्या करते हो, रिफ्लेक्ट, और सेम फोटो आती तो हम क्या बोलेंगे क्या इसके अंदर, अल्टरनेटिंग एक्सिस ऑफ Symmetry. आपको, आपको भैया आगे पढ़ाएँगे वो बाकायदा, समझ गए बात। तो आप कह सकते हो भाई अल्टरनेटिंग एक्सिस ऑफ Symmetry जो एस टू होता है वही क्या होता है आपका इन्वर्जन, क्या होता है आपका इन्वर्जन, समझ गए। लेकिन भैया स्पेशल केस हो गया फिर आपका ये, ठीक है ना बात, तो उसको अलग से ट्रीट करते हैं। नहीं है क्या आपको ये? अब बताओ अब क्या है, Center of Symmetry in various Molecular Geometries. तो मैं आपको बताऊँ भाई, भाई Center of Symmetry मालूम करने का और कोई आपने यहाँ पर कोई भाई कोई रूटीन नहीं है कि भाई किस तरह की ज्योमेट्री में आपने कैसे फाइंड करना है, कोई आपको भाई प्रॉपर कोई एक तरह से भाई पैटर्न नहीं मिलेगा। तो आपने करना क्या है, तो आप डिफरेंट Molecular Geometries में कैसे मालूम करोगे Center of Symmetry, दोनों रूट से। तो क्या करो, सेंटर से क्या चलो दो अपोजिट डायरेक्शंस में एक से दूरी पे, अगर सेम चीज मिले तो Center of Symmetry है, ना मिले तो नहीं है। या फिर क्या करो, मॉलिक्यूल को बाकायदा एक सौ अस्सी पे घुमाओ और परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करो, अगर सेम फोटो मिले तो Center of Symmetry, नहीं तो नहीं। फॉर एग्जांपल भाई मैं बात करूँ सी ओ टू, बताओ इसमें Center of Symmetry है कि नहीं है। सेंटर से दो अपोजिट डायरेक्शन चलो सेम दूरी पे, ओ कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, तो क्या इसके अंदर Center of Symmetry है? आसान तो है, नहीं आपको समझ आया। S F six, S F six, बताओ क्या आएगा मेरे पास, बोलो भाई। या तो क्या करो इसको 180 पे घुमाओ, परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करो, सेम फोटो आएगी भाई। या भाई चेक, चेक कर लो भाई, फ्लोरीन, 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 कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, नहीं आपको भाई, तो क्या इसमें Center of Symmetry है? आसान है मुश्किल भाई? तो भाई Center of Symmetry ढूंढना बहुत ईजी होता है, बल्कि सेकंड में आप क्या लगा रहे हो भाई, आप सेकंड मेथड लगाया करो, ईजी रहता है। लेकिन भाई इसका मैं आपको बताऊँ मैथमेटिकल सेंस, सेंस नहीं बन पाएगा। ओके, ये आपने भाई प्रॉपर रूट तो क्या होता है, एक सौ अस्सी पे घुमा के परपेंडिकुलरली रिफ्लेक्ट करना, तब पता लगता है आपको भाई कि Center of Symmetry है कि नहीं है, इजंट it. अब बताओ सी एच फोर, क्या बताओ भाई सी एच फोर, बोलो भाई बताओ क्या सी एच फोर में Center of Symmetry है कि नहीं है? नहीं है। क्यों भाई? क्योंकि मैं इसको ऐसे देखूं, तीन बॉन्ड ये और एक बॉन्ड ऊपर, तो ऊपर तो क्या है बॉन्ड है, नीचे बॉन्ड नहीं भाई, एग्जिट भाई ये साइड में है, तो Center of Symmetry नहीं है। और आप इसको भाई अगर एक सौ अस्सी पे घुमा के क्या करोगे रिफ्लेक्ट, तब भी सेम फोटो नहीं आएगी भाई। अगर कोई एक मेथड से क्या नहीं, क्या नहीं बन, अगर एक मेथड से क्या प्रूव हो जाए कि इसमें Center of Symmetry नहीं है, तो दूसरा मेथड भी वहां पर Center of Symmetry प्रूव नहीं कर पाएगा भाई। बात आपको पहले पड़ गई।
तो दो मेथड थे भाई, दोनों आपको पहले पड़ गए। फिर क्या है? Repetition of sequence for centre of symmetry, क्योंकि Center of Symmetry के लिए रिपीटेशन ऑफ सीक्वेंस कब शुरू होता है? तो आप मुझे बताएँ, ये हमारे पास क्या बताओ भाई? अरे भाई इसके अबाउट ऑपरेशन क्या Inversion होएगा। ये हमारे पास क्या है? अरे भाई क्या इसके अंदर Center of Symmetry है कि नहीं है? बिल्कुल, क्लोरीन क्लोरीन, लेकिन मैं इनको, इनको, इनको मैंने लेबल कर दिया। इसे मैंने क्या बोला सी एल डैश, इसे मैंने क्या बोल दिया सी एल, इसे क्या बोला बी एल, इसे मैंने क्या बोल दिया बी आर। तो I one का मतलब क्या है कि पहली बार ही इन्वर्ट किया, क्या? तो अगर मैं पहली बार ही इन्वर्ट करूँगा तो बी आर डैश कहां पहुँच जाएगा? यहां, और बी आर कहां जाएगा? यहां। सी एल डैश कहां जाएगा? यहां। सी एल कहां जाएगा? यहां। तो क्या मुझे भैया नहीं मिल जाएगा क्या? अरे बोलो भाई, बात आपको पहले पड़ी। फिर एक बार और लगाओ भाई, अरे भाई यहां पर क्या लगाओ, सॉरी, अरे यहां पर आई, I one ही लिखो भाई, क्योंकि इससे क्या है ये वन, भाई वो तो फर्स्ट से क्या होगा, फर्स्ट से थर्ड क्या होगा आई स्क्वायर। तो यहां पर I one दोबारा लगाओ, यहां पर वन लिखो भाई, वो तो क्या है मेरे पास। अब ये बी आर फिर से कहां जाएगा, यहां पर। अरे भाई बी आर फिर से कहां यहाँ जाएगा, आ जाएगा, और ये बी आर डैश यहां पर आ जाएगा, सी एल डैश यहां आ जाएगा, और यहाँ कौन आ जाएगा सी एल। तो क्या ये, ये थर्ड वाली पोजीशन, थर्ड वाली ज्योमेट्री क्या आइडेंटिकल नहीं क्या किसके भाई, फर्स्ट के? नहीं बात आपको पहले पड़ी ना। अरे भाई एक बार लगाइए, एक बार इन्वर्ट, इस सेंट्रल पॉइंट से एक बार इन्वर्ट किया, सी एल यहां से यहां आ गया, आ गया ना। दूसरी बार इन्वर्ट किया तो कहां पर आ गया वापस, अरे यहां पर आ गया दोबारा से, नहीं आना आपको समझ आया? अरे, अरे भाई इन्वर्ट करने का मतलब क्या है, जो Inversion सेंटर से जो जितनी दूरी पे है ना उसको अपोजिट डायरेक्शन में उतनी दूरी पे ले जाओ, सिंपल। इन्वर्ट करने का मतलब क्या होता है कि कोई पॉइंट Inversion सेंटर से जितना दूरी पे है उसको उतनी ही दूरी पे कहां ले जाओ, अपोजिट डायरेक्शन में। एक छोटा क्या हो गया क्या? <laughs> ठीक है भाई, बात आपको पहले पड़ गई भाई। ओके, तो हम क्या बोले, तो, तो हम क्या बोलेंगे, तो Inversion में रिपीटेशन कब शुरू होता है बताओ, तुम क्या बोलेंगे बताओ? अरे बोलो भाई तुम क्या बोलेंगे? I one, क्या I one तो क्या होता है, I one ही होता है, लेकिन आई स्क्वायर क्या होता है, आइडेंटिटी, और आई क्यूब क्या हो जाएगा, I square into I one, I square क्या होता है ई, तो ई इंटू आई I one. अरे बोलो भाई तुम क्या बोलेंगे कि यहां भी क्या होता है रिपीटेशन, तो तुम क्या बोलेंगे कि Inversion की थर्ड से फिर से क्या होगा हमारे पास भाई, रिपीटेशन ऑफ सीक्वेंस स्टार्ट होगा, इजंट it. तो बताओ यहां पर भाई रिपीटेशन ऑफ सीक्वेंस कब शुरू होता है, Inversion की थर्ड से। और बताओ which of the following molecule does not possess centre of symmetry, बताओ कौन सा, एस एफ सिक्स, पी एफ फाइव नहीं होता भाई, सी ओ टू में होता है, एन आई सी एन फोर में होएगा भाई। कौन सा आंसर आया? बी। और बताओ, the symmetry operation I one will be equal to, भाई वही बात है यहां पर भी, बोलो भाई, I square I eight I six none. भाई सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं भाई, I one बराबर होगा किसके? अरे भाई I one बराबर होगा I odd के, किसके? I odd किसके बराबर होएगा बताओ? I one के। और आई इवन क्या होगा? ई के भाई। I even क्या होगा? आई टू तो ई हो गया फिर, इजंट it? तो भाई I even क्या होगा? ई के बराबर। और I odd क्या होगा? तो यहाँ पर भाई I one आपको पता है, यहाँ पर एक भी I even और ऑड नहीं दे रखा, तो कौन सा आएगा आंसर? डी। अरे भाई, अरे इसको काट दो भाई, ठीक है। तो, तो क्या है हमारे पास ये I one क्या होगा? किसी के बराबर नहीं होगा भाई। All I odd operation are equivalent due to repetition of sequence. यहाँ पर कोई I odd है तो नहीं, समझ गए बात? तो भाई इस लेक्चर में इतना ही। अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्न या सुझाव हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनके उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो भी ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्ते।